दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज जिस रेलवे लाइन के बारे में हम लोग बात करने के लिए जा रहे हैं वो है nanded bidar new railway line. ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रेलवे लाइन मानी जाती है। महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में जो, अ, ये रेल लाइन बननी है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज हम लोग इसी के ऊपर लेटेस्ट अपडेट जानेंगे हिंदी भाषा में। और जो इसका मेन सेंटर रहने वाला है इस रेलवे अपडेट का, वो ये रहने वाला है कि हम लोग इसके नए बनने वाले रेलवे स्टेशन को तो जानेंगे ही, साथ में हिंदी भाषा में इसके क्या अपडेट निकल कर सामने आए हैं, जो आज के ही अपडेट हैं और आज ही मैं वो अपडेट आपको दे रहा हूँ। आपको पता होगा कि हमारे चैनल पर आपको एक्सक्लूसिव और सबसे पहले कोई भी अपडेट किसी भी रेलवे लाइन, दोहरीकरण, बिजलीकरण, आमान परिवर्तन, रेलवे से जुड़ी हर तरह की लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती है। साथ ही कुछ व्लॉग्स भी, ट्रैवल व्लॉग्स भी आए दिन आपको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है propose new railway line between Nanded and Bidar. Nanded से आगे अगर हम बढ़ें, जैसे आप देख सकते हैं ये है नांदेड़। आगे बढ़ने पर जो पहला रेलवे स्टेशन हमें देखने को मिलता है वो है आमदुरा, फिर है मारतला, फिर है कृष्णूर। फिर आगे बढ़ते हैं तो हमें रेलवे स्टेशन देखने को मिलता है नया गांव, नरसी, कामरसपल्ली, आदमपुर, खानापुर, देगलूर। और उसके आगे बढ़ने पर हमें जो अपडेट या फिर जो रेलवे स्टेशन देखने को मिलता है वो है करखेड़ के बाद मड़खेल, होनेगांव, औराद, संतुपुर। और उसके बाद हमें देखने को मिलता है धूपत, मानगांव, बालूर, हलबर्गा और फाइनली बीदर। तो ये तो कुछ रेलवे स्टेशन हैं। यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं लिखा हुआ है दिल्ली हैदराबाद बेंगलुरु मार्ग, मौजूदा मार्ग यही है। प्रस्तावित जो है दिल्ली नांदेड़ बेंगलुरु मार्ग रहने वाली है। इसका मतलब ये हुआ कि नांदेड़ से बेदूर की जो रेलवे लाइन है, अगर नांदेड़ से बिदर की रेलवे लाइन बन जाती है तो दिल्ली यानी देश की राजधानी से जो कर्नाटक राज्य की राजधानी बंगलुरु है, वो काफ़ी शॉर्ट डिस्टेंस में कवर हो जाएगी, यात्रियों का समय भी बचेगा। और कर्नाटक वैसे भी उतना बढ़िया स्टेट नहीं माना जाता है, क्योंकि वहाँ पे नेशनलिटी की फीलिंग बहुत कम है। आइए हम लोग लेटेस्ट अपडेट को देख लेते हैं। दोस्तों, ये जो अपडेट है ये मैं आपको दैनिक भास्कर न्यूज़ आर्टिकल से दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सहमति की प्रतीक्षा, nanded bidar new railway line परियोजना पूरा होने में लग सकता है लंबा समय। तो क्यों लग सकता है लंबा समय, आइए हम लोग वो देख लेते हैं। आगे बढ़ने पर हम देखते हैं कि इसमें लिखा हुआ है, आप ये भी देख सकते हैं कि ये जो अपडेट है ये 20 दिसंबर यानी कल रात का ही ये अपडेट है। तो दोस्तों, तो इसमें आगे लिखा है, 2018-19 के बजट में शामिल nanded bidar new railway line परियोजना में और देरी हो सकती है। इस परियोजना के निर्माण के लिए महाराष्ट्र और कर्नाटक सरकार से भूमि मुहैया और परियोजना के निर्माण की लागत में 50% हिस्सेदारी देने में अभी तक अपनी सहमति नहीं दी है। केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने लोकसभा में बताया कि 155 किलोमीटर की इस नई रेल लाइन परियोजना की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट तैयार कर ली गई है, लेकिन इस परियोजना को गति देने के लिए राज्यों से जो अनुमोदन अपेक्षित है वह प्राप्त नहीं हुए हैं, लिहाजा इसमें देरी हो रही है। हालाँकि केंद्रीय मंत्री ने यह भी कहा कि इस परियोजना में कम यातायात का अनुमान है, इसलिए महाराष्ट्र और कर्नाटक सरकार से निःशुल्क भूमि मुहैया कराने और निर्माण को लागत में 50% भागीदारी करने का अनुरोध किया गया है। उनकी सहमति की सरकार को प्रतीक्षा है। रेल लाइन बिछाने के कार्य को पूरा करने के लिए क्या कोई समय सीमा निर्धारित की गई है? इस सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि यह कई कारकों पर निर्भर करता है, जैसे भूमि अधिग्रहण में देरी, वन विभाग की ओर से आवश्यक मंजूरियाँ मिलने में देरी के चलते परियोजना पूरा करने के समय को प्रभावित करते हैं। सांसद प्रताप राव चिखलीकर के लोकसभा में पूछे सवाल के जवाब में केंद्रीय रेल मंत्री ने यह जानकारी दी। तो दोस्तों, ये जो है एक रिपोर्ट थी, किसके द्वारा दी गई है ये? तो तेजिंदर सिंह हैं। 20 दिसंबर 2023 का ये रिपोर्ट है, दैनिक भास्कर का, भास-, भास्कर हिंदी डॉट कॉम का है। हिंदी में ये खबर मैंने आपको दी कि किस तरीके से जो nanded bidar का रेल लाइन है, इसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट क्या है और कब तक यह कार्य पूरा हो जाएगा। बाकी वीडियो यदि पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बहुत ज़्यादा पसंद आया हो तो नांदेड़ या बीदर या उसके बीच में जो रेलवे स्टेशन मैंने बताए हैं उसमें से अगर कोई लोग हों या कोई लोग जो इस रेल सेक्शन के बारे में जानने के लिए उत्सुक हों तो उनको आप ये वीडियो साझा कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत हार्दिक शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।